चेप्टर 9 लिनियर एक्विशन इन वन वेरिवल वक्षीट 2 फर्स्ट कुश्चन है दा प्रेजन डेज ओफ ए और बी आर इन दा रेश्यो 7 रेश्यो 5 10 येल्स लेटर देर एजिस विल बी इन दा रेश्यो 9 रेश्यो 7 पाइंट देर प्रेजन डेजिस देखें हमें ए और बी का रेश्यो दे रखका है प्रेजन डेश्यो है 7 रेश्यो 5 तो हम ले लेते हैं लेट दा प्रेजन डेज ओफ ए बी 7 एक्स एंड बी बी 5 एक्स इयर्स ठीक है यहाँ पे भी आप एक्स लगा दीजिएगा ए की एज लेली हमने 7 एक्स और बी की प्रेजन डेज लेली 5 एक्स ठीक है आगे बोला है 10 एक्स लेटर 10 साल बाद उनकी जो एज है उनका रेश्यो हो गया 9 रेश्यो 7 तो आफ्टर 10 एक्स एकी एज क्या हो जाएगी आज 7 एक्स है तो तसल बाद 7 एक्स प्लस 10 एतनी हो जाएगी और बी की एज कितनी हो जाएगी आज प्रेजन डेज जो है वो 5 एक्स है तो 5 एक्स में हम 10 प्लस कर देंगे यानि 7x प्लस 10 यह है ए की यह जो जाएगी 5x प्लस 10 बी की यह जो जाएगी और इनकी एज का जो रेशू है वो है 9 रेशू 7 यानि ए रेशू B कितना गिवन है 9 रेशू 7 तो ए की यह लिखे हमने 7x प्लस 10 रेशू B की 5x प्लस 10 इस इक्वल टू 9 रेशू 7 अब इस रेशू को हम फ्रेक्शन पॉर्म में लिख लेते हैं 7x प्लस 10 अपॉन 5x प्लस 10 इस इक्वल टू 9 बाई 7 अब हम कर देते हैं क्रॉस मल्टिप्लिकेशन ठीक है हम फाइंड करेंगे x की वेल्डियू x की वेल्डियू फाइंड करके हम इन में पुट कर देंगे तो इनकी प्रेजेंट दे जा जाएगे तो 9 की मल्टिप्लाई 5x प्लस 10 से और 7 की मल्टिप्लाई 7x प्लस 10 से ठीक है आगे देखिए 950 45 45x 9 इन्टू 10 90 इस इकल टू 7 मल्टिप्लाई 7x 49x प्लस 7 इन्टू 10 70 ठीक है x वाले टाम हमने कर लिए एले चेस में 45x 49 इदर आके हो गया 49-49x 70-90 तो 45-45x-49x-4x is equal to 70-90-20 माइनस से माइनस कैंसल कर दिया और x की वैल्यू आगई 20 अपॉन 4 5 x की वैल्यू 5 आगई अब हम इसमें पूट कर देते हैं तो एक ही एज क्या हो जाएगी एज प्रिजन्ट एज 7x है तो 7 x x की वैल्यू 5 35 यर और बीज प्रिजन्टेज 5 x 5 x 5 x 5 25 यर्स 2nd question 2 years ago, father was 3 time as old as his son and 2 year hence twice his age will be equal to 5 times that of his son find their present ages हमें present age निकालनी है और देखो हमें पहले दे रखिए 2 साल पहले क्या था? father अपने son से 3 times था तो पहले हम 2 years ago लेते हैं ठीक है? 2 years ago से start करेंगे let 2 years ago the age of son b x years अगर 2 साल पहले बेटे की age x year थी तो father कितना है? 3 times तो father की age कितनी हो जाएगी? father was 3x year ठीक है? अब 2 years ago से present पहले आ जाओ तो present age कितनी हो जाएगी? present age of son 2 साल पहले x थी तो अब present age हो जाएगी? x plus 2 years और father की कितनी हो जाएगी? present age of father 2 साल पहले 3x थी तो 3x plus 2 years जब आगे बढ़ेंगे तो हमेशा प्लस करेंगे जितने साल आगे जाएगे जब आप पीछे जाएगे अगो जाएगे तो उतने साल माइनस करेंगे ठीक है? अब 2 साल पहले से हमने start किया था question के according कि 2 साल पहले हमने माने कि sun की age थी x year और father जो थे 3 times थे तो father की age जो गए 3x years अब 2 साल के बाद हम present पे आए तो sun की age हो गई x में हमने 2 year plus कर दिये x plus 2 years और father की 3x plus 2 year ठीक है? अब आगे देखें 2 year hence दो साल बाद 2 years hence hence मतलब after 2 year अब 2 साल बाद कितनी हो जाएगे? present age x plus 2 x तो 2 साल बाद हो जाएगे x plus 2 plus 2 अब दो और plus कर दो तो यह बन जाएगे x plus 4 year यह किसकी हो गई? 2 years hence sun age sun की हो जाएगे x plus 4 year और father यह हो जाएगे 3x plus 2 plus 2 means 3x plus 4 years इतनी हो जाएगे? अब इनके बारे में क्या बोला है? twice his age will be equal to 5 times that of his son उसकी age क्या? father की age का twice equal है son की age के 5 times के twice of father's age is equal to 5 times that of his son 5 times son's age ठीके? तो 2 multiply father age कितनी है? 3x plus 4 is equal to 5 times son age कितनी है? x plus 4 ठीके? यह question बन गी है हमारे पास अब हम इसे solve कर देते हैं 2 3 जा 6x 2 forger 8 is equal to 5x plus 5 forger 20 तो 6x minus 5x is equal to 20 minus 8 6x is equal to 12 x की value 12 आगे हमें find क्या करना है question में? देर present age present age कौन सी थी? x plus 2 father की 3x plus 2 ठीके? तो present age आजाएगी present age of son x plus 2 अब इसमें x की value पूट कर दो 12 12 plus 2 14 years और present age of father 3x plus 2 इसमें भी एक्ती value पूट कर दो 3 multiply 12 plus 2 12 त्री जा 36 plus 2 38 years question 3 the sum of the digits of a two digit number is 8 दो digits का एक number है जिनकी digits का sum कितना है? 8 the number obtained by interchanging the digits exceed the given number by 18 अगर हम उन number को उनके जो digits से उनको interchange कर दें तो जो number बनेगा वो given number से 18 exceed मतलब जादा है find the given numbers तो हमें given numbers फाइंड करने तो डिजिट का number है देखें तो डिजिट में एक होगी once place और एक होगा 10th place और इन दोनों digit का जो sum है वो है 8 ठीक है तो हम क्या करते है अगर हमने once place पर जो digit है उसको ले लेते है एक्स let the digit at once place be x अगर हमने once place पर जो digit है उसको x ले लिया तो 10th place पर जो digit है वो क्या हो जाएगी इसको solve कर दो 8-x बन जाएगी so the digit at 10th place is 8-x ठीक है अब original number क्या बनेगा the original number वो क्या होता है जो once place है उसको as it is लिखते है जो 10th place पर होता है उसकी multiply है हम 10 से करते है ठीक है इस तरह से हमारा पूरा number formed होता है once place पर है x तो x लिखो 10th place पर है 8-x और 10th place पर है उसकी multiply होती है 10 से तो 80 10 into 8 80-10 into x-10x प्लस x इसको आगे solve करोगे तो बन जाएगा 80-9x ठीक है यह हमारा original number बन गया अब आगे बोला है the number obtained by interchanging the digits अब एक और नया number बनाना है जो बनेगा digits को interchange करके यानि once place पर जो है वो 10th place पर आ जाएगा जो 10th place पर है वो once place पर आ जाएगा तो after interchanging the digits digits को interchange करा तो once place क्या हो जाएगा जो पहले 10th place था 8-x और 10th place क्या हो जाएगा जो पहले once place था x ठीक है तो नया number क्या formed होगा new number is once place प्लस 10th place once place पर लिखा 8-x प्लस 10th place पर जो इसके 8-x तो यह बन गए 10-x 9x प्लस 8 यह बन गए हमारा new number ठीक है आगे देखे इन्होंने बोला क्या है the number obtained by interchanging the digits यानि कि जो new number है exceed the given number वो पहले वाले नंबर से औरिजनल नंबर से 18 जादा है तो new औरिजनल नंबर 80-9x प्लस 18 औरिजनल नंबर से 18 जादा है new number अब इसको solve करते है 9x माइनस 9x इधर आके होगे प्लस 9x 80 प्लस 18 98 8 इधर जाके माइनस 8 9x प्लस 9x 9x 18x इस इकल तो 90 और x इस इकल तो 90 अपोन 18 मीनस 5 x की वैल्वी 5 आ गए अब हम औरिजनल नंबर भी निकाल सकते हैं new number भी निकाल सकते हैं औरिजनल नंबर क्या था मारे पास 80 माइनस 9x तो ओरिजनल नंबर 80 माइनस 9x इसमें x की वैल्यू पुट कर दो 80 माइनस 9 multiply 5 तो 80 माइनस 45 इस 35 ओरिजनल नंबर 35 है तो new नंबर क्या होगा इंटरचेंज कर दो डिजिट को डिजिट इंटरचेंज कर दो तो once place जो है 10th place पर 10th place जो है once place पर 35 का जब इंटरचेंज करेंगे तो वो बन जाएगा 53 तो new नंबर बन गया 53 question number 4 the once digit of a two digit number is twice the 10th digit once digit जो है two digit number की वो 10th digit पर जो भी digit है उसकी twice है when the number formed by reversing the digits is added to the original number और फिर एक नया number बना कैसे digits को जब हमने इंटरचेंज कर दिया उस number को जब हमने original number में add किया तो the sum is 99 तो sum बना 99 find the original number हमें find करना है original number तो देखिए हम स्टार्ट करेंगे once digit जो है वो twice है 10th digit की तो सबसे बैने हमने लिया कि एक 10th digit जो है उसको हम x ले लेते हैं let the digit add 10th place 10th place पर जो digit है उसको हमने ले लिया bx तो once digit क्या हो जाएगी इसकी twice 2x the digit add once place x की twice 2x ठीक है तो number क्या formed होगा original number once place plus 10th place once place है x sorry once place है 2x plus 10th place पर है x जो 10th place पर होता है उसकी multiply हम 10 से करते हैं तो यह बन गया 10x plus 2x यानि 12x यह बन गया हमारा original number अब हमें एक और नंबर बनाना है digits को reverse करके अब digit add once place once place पर जो digit है वो क्या हो जाएगी अब x जो पहले 10th place पर थी और 10th place पर जो digit है वो क्या हो जाएगी अब 2x जो पहले once place पर थी ठीक है ऐसा क्या हुआ जब हमने digit को reverse कर दिया reversing the digit तो new number क्या formed हुआ new number is once plus 10th ऐसे बनाते है नंबर once place पर है x 10th place पर क्या है 2x और जो भी number 10th place पर होता है उसकी multiply 10 से 10 into 2x 20x plus x तो new number formed हो गया 21x ठीक है आप आप देखिए when the number formed by reversing the digit जो number बना है डिजिट को reverse करके यानि कि new number original number में add किया तो sum बना 99 यानि कि new number plus original number इन दोनों का sum कितना है 99 यू नंबर कितना होगे 21x plus original number क्या है 12x is equal to 99 21x plus 12x 33x is 99 x is equal to 99 divided by 33 हमें मिल गया 3 x की value मिल गई हमें क्या find करना है original number तो original number क्या हमारे पास 12x इसमें हम x की value put कर देंगे तो original number is 12x तो 12 multiply x की value 3 तो हमें number मिल गया 36 question number 5 the sum of the digits of a two digit number is 11 two digit का एक number है जिनकी digit का sum कितना है 11 है the number obtained by interchanging the digit exceeds the original number by 27 find the number देखो सबसे बहले हमें एक original number बनाना होता है फिर digit जब interchange हुई यह reverse हुई तो उससे एक नया number बनाना होता है फिर जो statement है उसके according हमें question बनाना होती है तो अब देखो दो digit का एक number है जिसके digit का sum क्या है 11 यानि एक हो गया once place और एक हो गया 10th place इन दोनों digit का sum है 11 ठीक है तो हमने क्या किया let the digit add once place once place पर जो digit है वो हमने ले ली x once place पर अगर हमने x ले ली तो 10th place पर जो digit है वो क्या आगी 11-x ठीक है इसलिए the digit add 10th place वो हो चाहेगी 11-x digits बता चलगी फिर हम बनाएंगे original number की number क्या फोर्म होगा the original number once place प्लस 10th place once place है x और जो भी number 10th place पर है उसकी multiply हम करते हैं 10 से 10 into 11 110 10 into x minus 10 x हो जाएगा minus x है plus x तो यह हो गया 110-9x ठीक है यह बन गया हमारा original number अब after interchanging the digit अब digit को interchange करना है यह reverse करना है यह interchange करना after interchanging the digits once place हो जाएगा आप जो पहले 10th place था 11 minus x और 10th place हो जाएगा आप जो पहले once place था x ठीक है तो new number क्या बनेगा once plus 10th once place पर 11 minus x plus 10th place पर x और 10th place पर जो भी number है उसकी multiply 10 है तो 10x plus 11 minus x is equal to 9x plus 11 यह नया नमबर बन गया आप देखिए क्या बोला है the number of 10 by interchanging the digits यानि कि जो यह नया नमबर है exceed ज्यादा है original number से by 27 original number से 27 ज्यादा है तो new number is original number plus 27 तो new number हमने लिखा 9x plus 11 original number 110 minus 9x plus 27 यह यह equation मनगे इसको solve करते 9x plus 9x यह 9x इदर आगया 110 plus 27 यह 11 इदर चला गया यह हो गया 18x 27-11 16 110 plus 16 1 to 6 और x is equal to 126 अपोन 18 18 7 ज्या 126 x की value मिल गई हमें find करना है number तो number is original number तो number क्या हो जाएगा original number is 110 minus 9x इसमें x की value पुट कर दू 110 minus 9 into 7 110 minus 97 ज्या 63 1110 minus 63 47 question number 6 the sum of 3 consecutive multiple of 7 is 777 find these multiples 3 consecutive multiple है 7 के जिनका sum है 777 हमें यह multiple find करने है तो हमने first multiple ले लिया let the first multiple of 7 is 7x first multiple 7 की multiply x से करी 7x हो गया तो the next multiple अगले तो multiple क्या हो जाएगे of 7 will be अभी हमने x से करी थी तो x का consecutive क्या होता है x plus 1 तो अगला multiple क्या हो जाएगा 7 multiply x plus 1 और next 7 multiply x plus 2 फिके यह 3 multiple हो गया पहले हमने 7 की multiply x से करी तो 7x हो गया first multiple फिर x का consecutive क्या हो था x plus 1 फिर x plus 1 का x plus 2 तो यह 3 numbers से हमने multiply करी 7x 7 multiply x plus 1 7 multiply x plus 2 इन तीनों multiple का सम है triple 7 7x plus 7 within bracket x plus 1 plus 7 within bracket x plus 2 इन तीनों का सम triple 7 तो यह solve करते हैं 7x 7 की x plus 1 से multiply करी 7x plus 7 और यहां पहे 7x plus 14 is triple 7 7 x plus 7 x plus 7 x plus 7 x 21 x plus 14 plus 7 21 is equal to triple 7 तो 21 x is equal to triple 7 minus 21 फेले हम 21 minus कर देते हैं यह आगे 756 तो x is equal to 756 अपोन 21 यह 7 से divisible है 7 3 जा 21 7 बने 7 7 8 जा 56 3 3 जा 9 3 6 जा 18 तो x की value हमने find कर ली 36 तो 3 multiple क्या थे हमारे पास 7x नेक्स था 7 into x plus 1 और 7 into x plus 2 तो x की value उपूट कर दू 7 multiplied 36 यहां पर क्या जाएगा 7 multiplied 36 plus 1 37 और यहां पर 7 multiplied 36 x की value 36 36 plus 2 38 ठीकर 7 6 जा 42 carry 4 7 3 जा 21 25 7 7 जा 49 carry 4 7 3 जा 21 21 और 4 25 7 8 जा 56 carry 5 7 3 जा 21 21 और 5 26 तो यह 3 multiple आगे question 7 the sum of 3 consecutive multiple of 9 is 999 find this multiple same question है सबसे बहले हमने क्या किया first multiple ले लिया let the first multiple of 9 is 9x the next two multiple will be वो दोनों क्या हो जाएंगे 9 multiply x plus 1 फिर 9 multiply x plus 2 ठीकर 9 की multiply x से फिर 9 की multiply x plus 1 से फिर 9 की multiply x plus 2 से यह 3 multiple होगे इनका समय triple 9 तो 9x plus 9 within bracket x plus 1 plus 9 within bracket x plus 2 is equal to triple 9 ठीकर इसे solve करते 9x plus 9 की x plus 1 से multiply करोगे 9x plus 9 plus 9 की multiply x plus 2 से 9x plus 9 2 जा 18 is equal to triple 9 9x plus 9x plus 9x 27x plus 18 plus 9 is equal to triple 9 27x is equal to triple 9 minus 27 27x is equal to 972 ठीकर तो x के आगे हमारे पास x is equal to 972 upon 27 इसे हम 9 से डिवाइट कर देते हैं 9 3 0 27, 9 बंजे 9, 9 8 0 72, 3 3 0 9, 3 6 0 18 तो x की value 36 आए तो multiple क्या हो जाएंगे? पहला multiple था 9x यानि 9 multiply 36 तूसरा क्या था 9 multiply x plus 1 यानि 9 multiply 36 plus 1 37 और थर्ड multiple था 9 multiply x plus 2 तो 9 multiply 36 plus 2 38 multiply कर देते हैं 9 6 0 54 carry 5, 9 3 0 27, 27 और 5 32 9 7 0 63 carry 6, 9 3 0 27, 27 और 3 33 9 8 0 72 carry 7, 9 3 0 27, 27 और 7 34 ये तीन आगे multiple question number 8 the denominator of a rational number is greater than its numerator by 7 एक rational number है जिसमें denominator जो है उसके numerator से 7 greater है, बढ़ा है if 3 is subtracted from the numerator and 2 is added to its denominator अब एक change आया कि numerator को 3 numerator में से 3 subtract कर दिया और denominator में 2 add कर दिया the new number become 1 by 5 तो जो नया number है वह 1 by 5 बन गया find the rational number तो हमें वह rational number find करना है तो देखिए सबसे पहला statement देखिए numerator डिनुमेटर जो है numerator से 7 बढ़ा है तो हम ले लेते हैं लेट the numerator बी बी x हमने numerator को x ले लिया so the denominator बी तो denominator कितना हो जाएगा numerator से 7 जादा तो numerator में 7 एड़ कर दू x प्लस 7 ठीके तो rational number क्या बन गया rational number is numerator upon denominator यानि x upon x प्लस 7 यह मारा rational number पॉम हो गया अब आगी change देखिए if 3 is subtracted from the numerator तो new numerator क्या बन गया जो पहले numerator था उसमें से 3 subtract कर दू and 2 is added to its denominator तो new denominator क्या आ गया जो भी denominator पहले था x प्लस 7 उसमें 2 एड़ कर दू तो यह हो जाएगा x प्लस 9 ठीक है अब जो नया नंबर आया है वो बन गया 1 by 5 तो new rational number हमारा क्या बना फीक ही नूढू नंबर आपों new denominator यह एड़ x – 3 अपों x प्लस 9 और गिवन न्यो नंबर क्या है न्यो नंबर ये न्यो राशनल नंबर वो है 1 by 5 जो हमने नए रैशनल नंबर बनाया वो है x-3 upon x-9 ये कैसे बनाया नए numerator और नए denominator से जो पहले numerator और denominator थे उसमें change करने के बाद जो नए आये हैं उनसे और हमें जो given नंबर दे रखा है वो दे रखा है 1 by 5 यानि ये और ये क्या है इक्वल है ठीक है तो हम इन्हें इक्वल में रखेंगे x-3 upon x-9 is equal to 1 by 5 अब हमने करी cross multiply 5 की multiply x-3 से 1 की multiply x-9 से 5x-15 is equal to x-9 अब x वाले term हमने LHS में ले लिए तो यह x इदर आ गया minus x 9 15 इदर आके plus 15 होगे minus 15 5x-x 4x 15 plus 9 24 तो x is equal to 24 by 4 6 x की value आगे 6 हमें rational number निकालना है rational number क्या था x upon x plus 7 यानि जो हमारा numerator है वो है x तो numerator हमारा आगे 6 x की equal और denominator क्या बन गया x plus 7 x की value 6 6 plus 7 13 ठीक है तो rational number क्या बन गया so rational number is numerator upon denominator 6 upon 13 question number 9 the numerator and denominator of rational numbers are in the ratio 3 ratio 4 या तक देखें numerator और denominator जो है एक rational number के उनका ratio दे रखा है वो है 3 ratio 4 तो सबसे वेले हम इसको लिखते हैं since the ratio since the numerator and denominator are in the ratio 3 ratio 4 numerator denominator denominator का ratio दे रखा है 3 ratio 4 तो हम क्या करेंगे let the numerator numerator भी इसलिए हमने ले लिए numerator को 3 x जब भी ratio दे रखा हो न तब आपैसे करेंगे let the numerator numerator भी 3 x and denominator भी 4 x ठीक है numerator हमारे पास होगे 3 x और denominator होगे 4 x क्योंकि numerator अब हमें numerator में कोई चेंज नहीं दिया डिनोमेटर में जो चेंज है कि उसको 3 इंक्रीज कर दिया तो देखेंगे इससे हमारा रेशन नंबर था 3 x प्लेस 4 तो यह हम रेशन नंबर भी लिख लेतें रेशन नंबर इस numerator अपोन डिनोमेटर 3 x अपोन 4 x यह बन गया अब डिनोमेटर में कोई चेंज नहीं है तो डिनोमेटर तो वही रहेगा 3 x और डिनोमेटर डिनोमेटर कितना हो गया हमारा यहां पर डिनोमेटर पहले था 4 x अब 4 x को 3 इंक्रीज कर दिया increase कर दिया तो 4x में plus 3 कर दिया तो ये बन गया हमारा नया denominator जब denominator change हो गया तो rational number भी change हो जाएगा ठीक है तो new rational number numerator denominator दोनों में change हो या एक में change हो तो rational number जो है वो भी change हो जाएगा अब वो हो गया हमारे पास 3x upon 4x plus 3 ये बन गया हमारा new rational number और new rational number जो है वो उसका ratio हमें दे रखा है 3 ratio 5 ठीक है अब यहां हमने fraction में लिखा है तो ये जो हमारा नया ratio है इसको भी हम fraction में लिख लेंगे तो new rational number 3x upon 4x plus 3 is equal to किसके equal हो गया ये 3 ratio 5 के तो 3 ratio 5 को मैंने rational form में लिख लिया 3 upon 5 ठीक है इसे fraction form में लिख लिया rational नहीं fraction form में लिख लिया 3 ratio 5 इसको हम लिख सकते हैं 3 upon 5 in the fraction form ठीक है अब करेंगे हम cross multiply 3 की multiply 4x plus 3 से और 3x की multiply 5 से 12x plus 9 is equal to 15x तो 12x minus 15x is equal to 9 इदर आके हो जाएगा minus 9 तो minus 3x is equal to minus 9 और x is equal to minus 9 upon minus 3 यानी x की value आगी 3 x की value 3 आगी हमें find करना है rational number और हमारा rational number क्या था 3x upon 4x तो rational number is 3 multiply 3 upon 4 multiply 3 x की value हमने इसमें put कर दी 3 3 is a 9, 4 3 is a 12 तो 9 by 12 is our rational number question number 10 our motor board goes downstream and covers a distance in 4 hours while it covers the same distance upstream in 5 hours if the speed of the stream is 3 km per hour find the speed of the motor board in still water तेकि या पर बहुत सारे नए वर्स हैं इनका meaning मैं आपको explain करूंगी जैसे है downstream और upstream ठीक है speed of the stream 3 km per hour और हमें find करना है speed of the motor board in still water still water मतलब शांथ पानी जो नदी है उसमें जो पानी का बहुँ है वो कैसे बिलकुर शांथ ऐसे सीधा ठीक है सबसे पहले speed of motor board ले ली हमने let the speed of boat in still water speed की जो unit होती है वो क्या होती है km per hour ठीक है तो let the speed of boat in still water be x km per hour अब देखिए downstream और upstream के है यहाँ पर नदी है और यहाँ पर जो stream है stream का मतलब होगे धारा नदी की जो धारा है ठीक है ऐसे अब जो direction of flow of stream जो stream की जो flow कर रहा है वो कर रहा है इस direction में और जो boat है वो है इस direction में ठीक है stream यानि की नदी की धारा है उसकी direction है इस तरफ और boat जो है उसकी direction है flow की इस तरफ अपोजिट हो गई ना तो इसको हम कहते हैं upstream इसे हम कहते हैं upstream जब दोनों की direction क्या है direction of flow of boat and direction of flow of stream अपोजिट है ठीक है तो इसे हम कहते हैं upstream इस case में हम boat speed of boat में speed of stream को minus करेंगे speed of boat जो है उसमें से speed of stream को minus करते हैं ठीक है second case आता है जैसे यह नदी की धारा है downstream है अब direction जो है boat की जो direction है जो जिस direction में flow कर रहे है और stream की जो direction है नदी की धारा है उसका flow भी इसी तरफ है दोनों की direction सेम है तो इसको हम कहते है downstream इस case में हम boat की speed और stream की speed दोनों को add करते है ठीक है आप यह चीज़ याद रखेंगे अब आगे हमें question बनाते है speed of boat in still water भी x km और speed of stream speed of stream stream मतलब होगे नदी की धारा वो हमें दे रखी 3 km पर आर ठीक है अब हम speed निकालेंगे boat की जब वो downstream जा रही है तो speed of boat downstream downstream में मैंने आपको बताया speed of boat में speed of stream plus हो जाती है तो speed of boat downstream downstream केस में speed of boat हो जाएगी x plus 3 km पर आर ठीक है यहां तक आपको समझ में आया अब आगे देखिए आप motor boat goes downstream speed हमें पता तिल की downstream की यह है cover से distance in 4 hour कितना distance कवर किया यह नहीं पता कितने time में किया 4 hours में तो time time 4 hour downstream की speed है x plus 3 km पर आर और time है 4 hour तो distance कितना हो गया distance का formula होता है मारे पास speed into time ठीक है तो distance covering downstream speed x plus 3 time 4 4 x plus 12 4 x plus 4 3 is 12 यह आगे distance ठीक है किस केस में जब वो downstream जा रहा है अब आगे देखो while it covers the same distance अब distance यह में upstream upstream कभी लेकिन कितने time में है 5 hours में अब upstream के speed कितनी है यह time कितना है 5 hours upstream speed x minus 3 km पारा time 5 hours ठीक है अब इसका distance हम निकाल देंगे distance होता है speed into time speed speed x minus 3 time 5 hours तो 5 into x 5 x 5 multiply minus 3 minus 15 km distance है थो हम लिखेंगे km में अब अब यह बोला है कि same distance है downstream और upstream का जो distance है वो same है यानि कि यह वाला distance और यह वाला distance दोनों equal है तो equal है तो हम इने equal to में रख सकते हैं प्लस 12 इदर आके होगे minus 12 तो minus x is equal to minus 27 और x की value आकी हमारे पास 27 हमें क्या find करना था speed of motor boat in still water और boat की speed को हम नहीं लिया था x किलोमेटर पर आर तो x की value जो आई है यह क्या है हमारे पास speed of boat so speed of boat in still water is 27 unit जरूर लिखेंगे आप km पर आर question 11 steamer steamer मतलब आप boat से ही लेंगे steamer एक boat होगी going downstream in a river covers the distance between two towns in 15 hours steamer जो downstream जाता है और distance cover करता है two towns के बीच में 15 hours में coming back upstream अब जब upstream आता है it covers the same this distance in 20 hours तो वो इसी distance को 20 hours में cover करता है the speed of the water water मतलब stream होगी धारा पानी की धारा है is 3 km पर आर speed of water हमें given है 3 km पर आर find the distance between two towns दोनों टाउन के बीच का distance हमें find कर ला है तो देखें steamer की speed नहीं दे रखी तो सबसे पहले आप steamer की speed लेंगे steamer मतलब boat से ही हो गया let let speed of steamer अब downstream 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 करने में टाइम टाइम कितना है 15 hours आप stream का time दे रखा है 20 hours upstream कवर करने में time लगता है speed at upstream की इतनी और time है 20 hours और दोनों का distance किया है same है ठीक है तो distance इस case में distance कितना हो जाएगा पहले हम इसका distance निकाल देते है speed into time x plus 3 multiply 15 x plus 3 की multiply 15 से कर दूँ और यहां पर distance किया जाएगा speed into time same formula यहां पर speed कितनी है x minus 3 और time कितना है 20 15 into x 15x plus 15 into 3 45 20 into x 20x minus 20 into 3 minus 3 है तो minus 60 ठीक है अब यह दोनों distance किया है equal है तो distance is equal to 15 x plus 45 और यह distance किसके equal है 20 x minus 60 जितना distance downstream में cover किया है उतना ही distance upstream में cover किया है तो हमने इन distance को equal में ले लिया ठीक है अब आगे देखिए 15 x minus 20 x is equal to minus 60 minus 45 20 इदर लिया है minus 20 हो गया 45 इदर ले गया minus 45 15 minus 20 minus 5 x minus 60 minus 45 minus 105 minus से minus cancel कर दिया x is equal to 105 upon 5 21 x की value आगे हमेरे पास 21 हमें point करना है distance between two town तो distance हमारा क्या है यह है और यह है आप चाहे x की value इसमें put करो चाहे इसमें put करो answer आपका same आएगा तो distance between two town is 15 x x plus 45 इसमें x की value पुट कर दो 15 multiply 21 plus 45 15 बंज़े 15 carry 1 15 to 30 और 1 31 प्लस 45 360 km तो distance आगया 360 km मैंने इसमें किया है आप इस equation में भी पुट करेंगे तो भी answer यही आएगा Q12 The distance between two towns is 300 km 2 cars start simultaneously from these towns and move toward each other The speed of one car is more than the other by 7 km per hour If the distance between the cars after two hours is 34 km Find the speed of the cars देखिए यह distance ले लिया हमने दो towns के बीच में यह town हो गया A यह town हो गया B इन दोनों के बीच में का जो distance है वो है 300 km अब अब 2 cars एक car यहां से start हुई एक car यहां से start हुई और यह किस तरफ मूफ कर रही है Toward each other यानि यह यहां से ऐसे चल रही है यह यहां से ऐसे चल रही है एक दूसरी की तरफ Speed of one car is more than the other by 7 km per hour और if the distance between the cars after two hours और दो गंटे बाद जितना इन्होंने distance cover किया उसके बाद उनके बीच का जो distance बचा है वो है 34 km हमें find करनी है cars की speed तो हमने सबसे बहले लिया Let the speed of first car be x km per hour पहली कार की speed हमने ले ली x speed of other car तो दूसरी कार जो है उसकी speed हो जाएगी 7 km ज्यादा तो x plus 7 km per hour अब हमें find करना है कि उन्होंने दोनों कार ने कितना distance cover किया पहले 2 hours में तो first car का हमें time हमें हमें 2 hours तो distance तो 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 है 2, 2x km, तो first car ने 2 hours में कितना distance कवर किया, 2x km, इसी तरह से हमने दूसरी car कर निकाला distance, distance traveled by other car in 2 hours, दूसरी car ने कितना distance कवर किया, same formula, distance is equal to speed into time, speed कितनी है इसकी, x plus 7, time है 2, तो यह हो जाएकर 2x plus 14 km, ठीक है, अब देखे, 2 गंटे में इस car ने इतना distance कवर कर लिया, यह हो गया 2x, इस car ने इतना distance कवर कर लिया, यह हो गया 2x plus 14, और अभी जो यह distance बचा है, यह कितना है, 34 km, लिखा है न, if the distance between the cars, after 2 hours, 2 hours ने इसने इतना कवर किया, इसने इतना कवर किया, उसके बाद जो इतना distance बचा है, इसको हमने ले लिया, 34 km, इन्होंने बोला है, अब जो distance बचा है, इतना, वो है 34 km, तो अब देखे, यहां से यहां तक, 2x km, यहां से यहां तक, 34 km, और यहां से यहां तक, 2x plus 14, और यह पूरा मिला कर कितना distance है, 300 km, ठीक है, तो आगे हम क्या लिखेंगे, distance, covered by first car, plus distance, covered by other car, यह second car, plus remaining distance, remaining distance, जो distance अभी बाग की है, तीनों को मिला कर, total distance कितना है, 300 km, ठीक है, अब लिख देते हैं, हम इसमें put कर देते हैं, first car ने कितना distance covered किया, 2x, second car ने कितना किया, 2x plus 14, remaining कितना है, 34, इन तीनों को मिला कर आगया, 300, ठीक है, इसको solve करते है, 2x plus 2x, 4x, 34 plus 14, 44, ठीक है, 34 plus 14, 48, ठीक है, इसको इसको 300, 400, 4x is equal to 300 minus 48, ठीक है, 252, आगे यहां पर देखे, ठीक है, ठीक है, ठीक है, था हमारा, speed of first car, तो speed of, first car, हो गई है, मारे पास, 63 km पर आर, और speed of second car, दूसरी car जो है, उसकी speed कितनी हो जाएगी, 63 plus 7, x plus 7, यानि 63 plus 7, 70 km पर आर, question no. 13, the length of a rectangle is greater than the breadth by 18 cm, if both length and breadth are increased by 6 cm, the area increases by 168 cm square, find the length and breadth of the rectangle, length जो है rectangle की, वो breadth से 18 greater, ज्यादा है, ठीक है, तो सबसे बहले हमने breadth लेली x, let the breadth be x cm, तो length कितनी हो जाएगी, x plus 18 cm, ठीक है, अब area of rectangle क्या होता है, length into breadth, तो हम point कर लेते हैं area, तो area of rectangle, is l into b, length है x plus 18, और breadth है x, तो इनका product आ गया, x square plus 18x, x की x से इंटू गरी x square, x की 18 से इंटू गरी 18x, area किसमें निकलता है, cm square, ठीक है, अब आगे पढ़िए, इस both length and breadth are increased by 6 cm, तो new length कितनी हो जाएगी, दोनों को 6 by 6 cm increase कर दिया, तो new length हो गई, पहले थी x plus 18, इसमें 6 increase कर दो, तो यह बन गई, x plus 24 cm, और new breadth कितनी आ जाएगी, पहले थी x, तो x plus 6 cm, ठीक है, तो new area, area भी change हो जाएगा, length और breadth चेंज होगी, तो new area is length into breadth, अब length है x plus 24, और breadth है x plus 6, इन दोनों का product करते हैं, तो देखिए, अब है binomial की binomial से multiply, तो first term, first binomial जो है, उसका first term लिया, और उसकी multiply करी, second binomial से, अब first binomial का second term, plus 24, उसकी multiply करेंगे, x plus 6, second binomial से, ठीक है, अब x की multiply x से, x square, x की multiply plus 6 से, 6x, 24 की multiply x से, 24x, plus 24 की multiply, 6 से, 144, ठीक है, अब देखिए, यह दोनों like term है, तो हम इन दोनों का add कर सकते हैं, 6x plus 24x, यह हो गया, 30x, यह आगे नया area, cm square, ठीक है, अब आगे पढ़िए, then area increases by 168 cm square, जो नया area आया है, यह increase हो गया, 168, किससे increase होगा, जो पहले area था, original area था, उससे 168 increase हो गया, तो new area, is original area, of rectangle, प्लस 168, उससे 168 increase हो गया, तो new area हमने लिखा, x square, प्लस 30x, प्लस 144, जो हमने निकाला, जो कब आया, length और breath में change करके, original area था, x square प्लस 18x, और original area से वो 168 increase हो गया, तो इसलिए हमने 168 इसमें एड़ कर गया, ठीक है, अब आगया चाहिए, x square, यह वाला x square इदर आकर, माइनस x square हो गया, प्लस 30x, 18x इदर आकर, माइनस 18x हो गया, 168 यहाँ पे था, 144, constant हमने रहेस में ले लिए, माइनस 144 हो गया, आप देखिए, x square माइनस x square, यह दोनों cancel हो जाएंगे, 30x माइनस 18x, 12x, is equal to 24, तो x is equal to 24 अपॉण 12, 2, तो x की value आगी है हमारे पास 2, और x हमने किसको लिया था, ब्रेथ को, find the length and breadth of the rectangle, हमें length और ब्रेथ निकालना है रेक्टेंगल की, तो ब्रेथ हो गई, 2 cm, और लेंथ हो गई, ब्रेथ से 18 ज्यादा, 2 प्लस 18, 20 cm, Question 14, The length of a rectangle is greater than the breadth by 3 cm, If the length is increased by 9 cm, and breadth is reduced by 5 cm, the area remains the same, ये change करने पर area जो है वो सेम ही है, find the dimension, dimension मताब length और breadth, rectangle की हमें find करनी है, अब देखें, length जो है वो breadth से 3 ज्यादा है, तो हमने breadth लेली पहले, let the breadth, be, 3, sorry, x cm, let the breadth be x cm, so the length, length कितनी हो जाएगी, x प्लस, 3 cm, ठीके, length आगी, breadth आगी, तो area क्या हो जाएगा, rectangle का, area of rectangle होता है, l into b, x प्लस 3, length, breadth, x, इनकी multiply करी, तो यह बन गया, x से x की multiply करी, x स्क्वाइर, x से प्लस 3 की multiply करी, प्लस 3 x, cm स्क्वाइर, ठीके, अब आगया यह statement में, if the length is increased by 9, तो new length आगी, length में change कर दिया, तो new length आगी, x प्लस 3, पहले से थी 9 increase कर दिया, प्लस 9, तो x प्लस 12 cm, यह बन गई, नई length, इसी तरह से हम find करेंगे, new breadth, breadth में क्या change आगा है, पहले breadth थी x, breadth is reduced by 5 cm, 5 cm कम कर दो, कम करना है तो minus करेंगे, x minus 5 cm, ठीके, तो आप new area क्या जाएगा, area क्या होता है, length into breadth, length होगी, x plus 12, breadth होगी, x minus 5, इन दोनों की multiply करते हैं, x की multiply, दोनों binomil है, x की multiply x minus 5 से, फिर second term जो है, plus 12, उसकी पूरी multiply x minus 5 से, ठीके, पहले x की multiply x minus 5 से, फिर plus 12 की multiply x minus 5 से, तो यह बन गया, x square, फिर x की minus 5 से करी, minus 5 x, 12 की x से करी, plus 12 x, 12 की minus 5 से करी, minus 60, ठीके, अब यह दोनों like term है, x x वाले term से, x square, minus 5 x plus 12 x, plus 7 x, minus 60, यह आगे new area, centimeter square, अब आगे क्या बोले, the area remain the same, जो change करा है, length को 9 increase कर दिया, breadth को 5 reduce कर दिया, उसके बाद भी area जो है, वो same रहा, यानि कि original area, और new area यह same है, तो हम इने equal to में रखेंगे, original area of rectangle, इक्वल है new area of rectangle के, तो original था, x square plus 3x, new area आगे, x square plus 7x, minus 60, x square, यह x square इदर आखे, minus x square, plus 3x, plus 7x इदर आखे, minus 7x, like terms को हमने, एक साथ ले लिया, is equal to minus 60, constant term को हमने, RHS में रखेंगे, x square से minus x square, cancel हो जाएगा, plus 3x, minus 7x, minus 4x, is equal to minus 60, minus से minus, cancel कर दो, x is equal to, 60 upon 4, ठीक है, 60 को 4 से दिवाइट किया, 15, x की वेली होगे 15, हमें डाइमेंशन निकालने, तो ब्रेथ है, x, तो ब्रेथ, x, x की वेली होगे 15, तो ब्रेथ होगे 15 cm, और लेंथ होगे, 3 more, यानि, 15 प्रेस 3, 18 cm, कॉश्चन नमबर 15, तो ब्रेथ बेभीन, तो पॉजितिव इंटीजर्स, is 30, दा रेशू अफ इंटीजर्स, इस टो रेशू 5, फाइंट दा इंटीजर्स, दो इंटीजर्स है, उनका डिफ्रेंस दिया है 30, और वो जो इंटीजर्स है, उनका रेशू है 2 रेशू 5, तो हमें वो इंटीजर्स फाइंट करने हैं, देखे, since the इंटीजर्स, are in the रेशू, 2 रेशू 5, क्योंकि इंटीजर्स हमें 2 रेशू 5 दे रखा है, so let, one इंटीजर्स इस, one इंटीजर्स भी 2 एक्स, एंड अदर, भी 5 एक्स, तो हमने एक इंटीजर्स को 2 एक्स, और दूसरे को 5 एक्स ले लिया, ठीक है, अब देखे, इन्होंने बोला है, इन दोनों का जो डिफ्रेंस है, वो 30 है, अब 2 एक्स और 5 एक्स में 5 एक्स बढ़ा होगा, तो 5 एक्स माइनस 2 एक्स, इनका डिफ्रेंस 30 है, जी जी बनने, तो ये एक क्यूशिन बन गए, 5 एक्स माइनस 2 एक्स, 3 एक्स इस इक्वल तू 30, एंद एक्स इस इक्वल तू 30 बई 3, टैं, एक्स की वेली उम्हारे पास टैं आगी, तो फर्स्ट इंटीजर क्या हो गया, 2 एक्स, तो वन इंटीजर, वो हो गया 2 x यानि 2 x 10 x के वाली 10 रखी 20 और सेकिंड हो गया सेकिंड है 5 x तो 5 x 10 50 और देखे हम क्रॉस चेकर सकते हैं 50-20 30 होगा यही हमें इंटीचर्स का डिफ्रेंस दे रखा है इस वाली कुश्चिन में हमें इंटीचर्स का डिफ्रेंस दे रखा है तो हमने ले लिए लेट दे इंटीचर्स भी 2 x and 3 x पहले वाले कुश्चिन में इस से लास्ट वाले कुश्चिन में हमें डिफ्रेंस दे रखा था है यहाँ पर बोला इन दोनों का सम 105 है तो हमने इन दोनों का सम कर दिया 2 x प्लस 3 x is equal to 105 तो यह हो गया 5 x is equal to 105 और x is equal to 105 अपोन 5 21 x की value 21 आगे तो हमारे पास इंटीजर्स के आगे फर्स्ट इंटीजर 2 x यानि 2 multiply 21 42 और सेकिंड यह अधर इंटीजर वो है हमारे पास 3 x तो x की value put कर दी 3 multiply 21 63 ठीके यह दो इंटीजर्स आगे question number 17 a money box contains 1 rupees and 2 rupees coins in the ratio 5 ratio 6 एक box में 1 rupees के और 2 rupees के coins है और उनका ratio है 5 ratio 6 if the total value of the coins in the money box is rupees 85 find the number of 2 rupees coin तो हमें 2 rupees coins कितने हैं उनके number find करने है देखो हमें 1 rupee और 2 rupees coins के ratio दे रखा है let the 1 rupee and 2 rupee coins बी 5 x and 6 x respectively 1 rupee के होगे 5 x और 2 rupees coins होगे 6 x ठीक है यह क्या है इनके numbers तो number of 1 rupee coins ऐसे लिख देते हैं ज्यादा अच्छा रहेगा 1 rupee coins 5 x है और number of 2 rupee coins 2 rupee coins के number 6 x है अब हमारे पास हमें number पता है आप हमें निकालनी है इनके value सपोस किजिए आपके पास 5 coins है number कितने हैं आपके पास points के 5 और उनके value कितने हैं यानि कि यह coins जो है इनकी कितने वाले पैसे हैं मतलब कितने रूपीज के coins हैं सपोस किजिए यह 10 rupees के हैं तो इनकी total value कितनी होगी 5 x 10 50 rupees होगी न इसी तरह से हम इनके value find करेंगे तो value of 1 rupee coins 1 rupees coin की value निकालने के लिए जितने हमारे पास 1 rupees के coins हैं यानि 5 x उसकी multiply हम 1 से करेंगे तो value आगे रूपीज 5 x 1 rupees coins की value आगे रूपीज 5 x इसी तरह से value of 2 rupee coins तो number of 2 rupee coins कितने 6 x और इसकी value निकालने के लिए हम into करेंगे 2 से तो यह हो जाएंगे rupees 12 x तो 2 rupee coins की value कितने है 12 x और इन दोनों की मिला कर कितने हैं total 85 rupee तो हमने इन दोनों को add कर दिया 5 x rupees प्लस 12 x rupees इन दोनों को मिला कर total है 85 rupee तो 17 x is equal to 85 और x is equal to 85 upon 17 85 को 17 से divide करोगे आजेगा 5 x की value 5 आगे अब हमें क्या find करना है find the number of 2 rupee coins 2 rupee coins कितने है तो number of 2 rupee coins कितने है थे 6 x तो number of 2 rupee coins 6 x तो इसमें 6 into x की value 5 पूट कर दो तो आजाएगा 30 तो 2 rupee coins है हमारे पास 30 question number 18 a purse has only 1 rupee and 2 rupee coins in it एक purse है जिसमें 1 rupee के और 2 rupee के coins है the number of 2 rupee coins is 1 third the number of 1 rupee coins अब 2 rupee coins कितने है जितने भी 1 rupee coins है उनके 1 third ठीके if the purse has rupees 115 अब दोनों को मिला कर total rupees जो है वो है 115 find the number of 2 rupee coins 2 rupee coins कितने है वो हमें find करना है तो देखें यहां से देखेंगे the number of 2 rupee coins is 1 third the number of 1 rupee coins तो सबसे बहले हम ले लेते है let the number of 1 rupee coins be x 1 rupee coins कितने ले ले हमने x so number of 2 rupee coins is कितने है वन थर्ड x का वन थर्ड फाइंट कर ले जिए x by 3 हो जाएगा ठीके अब number of 1 rupee coins होगे x number of 2 rupee coins होगे x by 3 अब इनके निकालते हम value value of 1 rupee coin x के multiply 1 rupee के तो 1 से करेंगे तो आजाएगा rupee x फिर value of 2 rupee coins number of 2 rupee coins कितने है x by 3 यह 2 rupee के इसकी multiply करेंगे 2 से तो आजाएगा rupee 2 x by 3 ठीके 1 rupee coins की value होगे x 2 rupee coins की value है 2 x by 3 और इन दोनों की मिलाकर टोटल है rupee is 115 ठीके तो हमने इनको आड़ करा x rupee is plus 2 x by 3 rupees is equal to 115 LCM आगया 3 3 x plus 2 x is equal to 115 इसको आड़ करा 3 x plus 2 x 5 x upon 3 is equal to 115 और x is equal to 115 यह 3 उपर चला जाएगा और 5 नीचे ठीके यह वाली पूरी जो fraction है यहां कर इसका reciprocal हो गया LHS से जब RHS बाई 5 तूजब 10 5 तूजब 15 3 तूजब 9 3 तूजब 6 x की value हमने निकाल ली 69 तो 1 rupee coins x थे तो 1 rupee coins कितने हो गए 69 और number of 2 rupee coins x by 3 थे तो 2 rupee coins कितने हो जाएगे 69 अपॉन 3 यानि 23 और हमें find करने है number of 2 rupee coins इसलिए आप लिखेंगे number of 2 rupee coins is x by 3 तो x की value पूट कर दो 69 69 by 3 23 33